हेलो एवरीवन और स्वागत है आपका अपने पैथोलॉजी चैनल रिवाइज मास्टर में। और आज हम लोग LAMINAR AIR FLOW के बारे में जानेंगे। तो LAMINAR AIR FLOW एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसका यूज़ हम पैथोलॉजी लैब्स में करते हैं या फिर किसी भी मेडिकल लैब में करते हैं, ताकि हमें एक ऐसी जगह मिल जाए या फिर एक ऐसा एरिया मिल जाए जहाँ पे जब हम कोई काम कर रहे हों, लेबोरेटरी वर्क यूज़ कर रहे हों, तब हमें बाहर से उसमें कंटेमिनेशन ना हो जाए। मतलब हम जो लेबोरेटरी वर्क कर रहे हैं उसमें कंटेमिनेशन ना हो, इसके लिए हम लोग LAMINAR AIR FLOW का यूज़ करते हैं। तो LAMINAR AIR FLOW एक इंस्ट्रूमेंट है या फिर हम बोल सकते हैं LAMINAR AIR FLOW एक कैबिनेट है या फिर एक छोटी सी जगह है जहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, हमें डिफरेंट डिफरेंट काम करने होते हैं। जैसे कि हमें कभी कभार कोई कल्चर मीडिया पे अपना बैक्टीरिया फिक्स करना है या फिर हमें कोई चीज़ स्टरलाइज करनी है और हम चाहते हैं कि उसमें जो इन्वायरमेंट में जो बैक्टीरिया प्रेजेंट है वो ना मिल जाएं, तो हम क्या करते हैं, LAMINAR AIR FLOW के अंदर अपने कल्चर को लगाते हैं। LAMINAR AIR FLOW के अंदर एक ऐसी कंडीशन क्रिएट कर दी जाती है जहाँ पर सब कुछ पहले से स्टेराइल होता है। वहाँ पे आपको कोई भी एयर से कंटेमिनेशन वहाँ पे होना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो सकता है, मतलब वहाँ पे नहीं होगा। तो ये हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ होती है। तो LAMINAR AIR FLOW को LAMINAR FLOW CLOSET भी बोलते हैं और या फिर टिश्यू कल्चर हुड भी कहा जाता है। ये एक केयरफुली एनक्लोज्ड बेंच है। एनक्लोज्ड का मतलब चारों ओर से बंद एक बेंच जैसी है, और एक या फिर आप एक खिड़की की तरह ही मान लीजिए जिसमें हम लोग अपने हैंड्स को ऐसे पुट करके और फिर कोई भी काम अच्छे से कर पाते हैं। जी, इसका फ़ायदा क्या होता है? Design to prevent contamination of semiconductor wafer, biological samples और पार्टिकल सेंसिटिव मटेरियल। कोई भी बायोलॉजिकल सैंपल या फिर कोई भी ऐसा मटेरियल जिस पे कोई भी पार्टिकल पड़ जाए, जैसे डस्ट पार्टिकल भी पड़ जाए तो वो ख़राब हो सकता है। तो वैसे मटेरियल्स को, को ख़राब होने से प्रिवेंट करने के लिए हम लोगों ने LAMINAR AIR FLOW को बनाया है, ताकि हम उस जब हमें कोई का, ऐसा काम करना हो जहाँ पे हमें कंप्लीट स्टरलाइज एरिया चाहिए तो हम उस काम को LAMINAR FLOW के अंदर करते हैं। ये इसमें इसका इसको करते कैसे हैं? तो air is pass through a HEPA high efficiency particulate air filter. HEPA की फुल फॉर्म है ये, filter which removes all the airborne contamination to maintain sterilise conditions. This closet cabinet is usually made up of stainless steel. ये जो कैबिनेट है ये पूरी तरीके से स्टेनलेस स्टील का बना होता है मैक्सिमम, और स्टेनलेस स्टील की चार पांच लेयर होती हैं और उन लेयर्स के बीच में बिल्कुल भी गैप नहीं होता है, क्योंकि अगर गैप वहाँ पे रह जाएगा तो उन गैप्स के बीच में भी डस्ट पार्टिकल्स फिट हो सकते हैं जो कि कंटेमिनेशन करवा देंगे। लेकिन यहाँ पे इन जो स्टील की जो लेयर्स होंगी उनके बीच में कोई भी गैप नहीं रखा जाता है। फिर यूज़ क्या है LAMINAR AIR FLOW का? LAMINAR AIR FLOW provides a work area with aseptic या फिर sterile conditions for tissue culture.
हिस्ट्री क्या है LAMINAR AIR FLOW की? तो LAMINAR AIR FLOW बहुत पुराना इनोवेशन नहीं है, ये 2000 में बना था। साइंटिस्ट के दिमाग में ये आइडिया, यानी कि LAMINAR AIR FLOW का आइडिया फ्यू साइंटिस्ट के दिमाग में, मतलब माइंड में 2000 में आया था। फिर जो है जोहन कोकी एट एल ने इसको बेसिक डेफिनेशन यानी कि इसको बना दिया था 2005 में। फिर स्ट्रक्चर क्या-क्या होता है, यानी कि LAMINAR AIR FLOW में आपको देखने को क्या-क्या मिलेगा, तो यहाँ पे आपको एक कंट्रोल पैनल देखने को मिल जाएगा। यूवी लाइट होती है इसके अंदर। यूवी लाइट मतलब हम लोग ऊपर से यूवी लाइट में प्रोवाइड करवाते हैं। हेपा फिल्टर होता है, ये देखिए जो लेयर होगी इसे बोलते हैं हेपा फिल्टर। वर्किंग टेबल होती है जहाँ पे हम अपना काम करते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे हम कोई भी चीज़ कल्चर यहाँ पे रख लिया, उसके बाद हम लोगों ने कोई भी चीज़ चला है, हमें कोई काम करना है तो हम वो कर रहे हैं। फिर उसके बाद में आता है यहाँ पे एक नीचे एक और फिल्टर लगा होता है इसमें, और यहाँ पे एक कास्टर होता है। फिर वर्किंग प्रिंसिपल क्या है LAMINAR AIR FLOW का? तो LAMINAR AIR FLOW का बेसिक प्रिंसिपल ये है कि इसमें एक हुड होता है जिसके पास एक फ़िल्टर पैड होता है, इसमें एक हेपा फिल्टर होता है और एक फ़ैन लगा हुआ होता है। तो बाहर की जो एयर होती है वो जब LAMINAR AIR FLOW के अंदर जा रही होती है तो सबसे पहले वो फ़िल्टर पैड से पास होगी, उसके बाद में वो हेपा फिल्टर से पास होगी। फ़िल्टर पैड में कुछ भी चिपक जाएगा, जैसे कोई भी डस्ट पार्टिकल्स होंगे वो सब वहीं पर रुक जाएँगे। फिर हेपा फिल्टर में जाते ही कोई भी फंगस, बैक्टीरिया, स्पोर, कुछ भी, कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होगा वो वहीं पे रोक दिया जाएगा। हेपा फिल्टर उसे वहीं पे कैच कर लेगा। उसके बाद में जो एयर होगी वो धीरे-धीरे LAMINAR AIR FLOW के अंदर छोड़ी जाएगी। तो LAMINAR AIR FLOW के अंदर जो एयर जा रही होगी वो बिल्कुल कंटेमिनेशन फ्री होगी, बिल्कुल ही बिल्कुल, उसमें बिल्कुल भी कंटेमिनेशन नहीं होगा। तो इसका मतलब होगा कि अब आपको एक ऐसा एरिया मिल चुका है जहाँ पे अपना कोई भी काम कर सकते हैं, कोई भी सैंपल जैसे कल्चर मीडिया का यूज़ करना है तो वो भी कर सकते हैं, और उससे आपका एयर, एयर से कोई कंटेमिनेशन नहीं होगा। तो इसका मतलब जो भी हमें रिजल्ट मिलेगा हमारे काम का वो बिल्कुल परफेक्ट होगा। LAMINAR AIR FLOW में air is pass through HEPA filter which removes all airborne contamination to maintain sterile condition. The fan sucks the air through the filter pad where dust is trapped. After that, the pre-filtered air has to pass through HEPA filter where contamination, contaminating fungi, bacteria, dust, etc. are removed. फिर types of LAMINAR FLOW cabinets, यानी कि अब जैसी जैसी हमारी ज़रूरत होगी वैसे वैसे हमने तरीके से कैबिनेट्स को बना रखा है, यानी कि इनकी जो शेप है उसको बना रखा है। कैबिनेट का यहाँ पे मतलब एक तरीके से एक बॉक्स टाइप की भी शेप हो सकती है। अब देखिए LAMINAR FLOW के तीन चार शेप्स होते हैं, जैसे वर्टिकल LAMINAR FLOW देखने को मिल जाएगा आपको, हॉरिजॉन्टल LAMINAR FLOW कैबिनेट देखने को मिल जाएगा, LAMINAR FLOW cabinet and hoods, LAMINAR FLOW benches भी आपको मिल जाएंगे, और बूथ जैसे फ़ोन बूथ होते हैं वैसे टाइप के बूथ भी मिल जाएंगे देखने को।
फिर मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं LAMINAR AIR FLOW की? सबसे पहले हमें हमने जैसे लैब में जाना है, अगर हमें LAMINAR AIR FLOW पे कोई भी काम करना है तो पहले हम क्या कर देंगे, यूवी लैम्प को थर्टी मिनट्स के लिए यूज़ करके छोड़ देंगे। यूज़ करने से पहले याद रखिएगा, यूवी लैम्प जब तक ऑन हो तब तक आप LAMINAR AIR FLOW के अंदर अपना हाथ को नहीं डालेंगे, क्योंकि जब आप, अगर आपने हाथ अपना पुट कर दिया यूवी, यूवी लाइट के नीचे तो हो सकता है आपकी स्किन में म्यूटेशंस हो जाए, आपको स्किन डिजीजेज भी हो सकते हैं, फिर कैंसर तक हो सकता है। तो हमें बहुत बहुत ध्यान रखना है कि यूवी लैम्प ऑन कर देनी है, तब तक हम उसमें काम नहीं करना है। यानी कि थर्टी मिनट्स के लिए हम लोग यूवी लैम्प ऑन कर देते हैं, जिससे कि अगर LAMINAR AIR FLOW के अंदर कोई भी, कोई भी बैक्टीरिया या फिर स्पोर या फिर फंगाई बैठा हुआ होगा तो वहाँ पे उसकी डेथ हो जाएगी, वो सबको किल कर देती है। फिर उसके बाद में वाइप डाउन द सरफेस, जिस सरफेस में हमें काम करना है यूवी, यूवी रेज को पहले आपने यूवी लाइट को बंद कर दिया, फिर जिस सरफेस में हमें काम करना है वहाँ पे 95% इथेनॉल से उसे क्लीन करिए। फिर inoculation, the cultures were transfer to the culture room which were initially sterilized by washing all of its walls and floor. अब इनोक्यूलेशन मतलब वहाँ पे आपने LAMINAR AIR FLOW में काम कर लिया, उसके बाद अपने जिस रूम में आपको उसको लेके जाना है वहाँ पे आप ले जाइए और वहाँ पे भी स्टेलाइज कर लीजिए उस एरिया को, वॉल्स को वॉश वॉश करके। फिर मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं LAMINAR AIR FLOW की? तो मैनेजमेंट के लिए the instrument like forceps, inoculating loop, needles, the scalpel blade were flame. जब जो आप इंस्ट्रूमेंट LAMINAR AIR FLOW में यूज़ कर रहे हैं उन पर भी तो कंटेमिनेशन हो सकता है ना। हमने मतलब एयर तो क्लीन कर दी, हमने इन्वायरमेंट क्लीन कर दिया LAMINAR AIR FLOW का, बट जो इंस्ट्रूमेंट हम लोग यूज़ कर रहे हैं उनमें भी तो कंटेमिनेशन हो सकता है, तो पहले उनको भी आप अच्छे से क्लीन कर दीजिए। फिर आपके हाथ पे भी जर्म्स हो सकते हैं, तो अपनी फिंगर्स को भी 70% इथाइल अल्कोहल से साफ़ कर लीजिए। और गलती से भी अपनी माउथ और अपनी नोज़ को अंदर मतलब मत लेके जाइए और उसको अच्छे से मास्क से कवर रखिए। तो आपकी जो, अगर आपके मतलब आपकी स्नीज स्नीज कर दें या फिर आप कोई, कोई बीमारी हो या फिर कोई डिजीज़ हो रखा हो तो वो कहीं अंदर उसमें ना चला जाए। फिर वाई LAMINAR AIR FLOW, हम लोग दो तरीके से एकदम स्टराइल एरिया बना सकते हैं। स्टराइल एरिया को बनाने के लिए दो तरीके हैं, एक है स्टीम मेथड, दूसरा है LAMINAR AIR FLOW। तो क्यों हम LAMINAR AIR FLOW का यूज़ करते हैं और स्टीम मेथड का यूज़ नहीं करते हैं, हम ये जानेंगे। तो स्टीम मेथड के दो एडवांटेजेस हैं कि उसे हम कहीं पे भी कर सकते हैं, यहाँ से किचन तक में स्टीम मेथड का यूज़ किया जा सकता है और बहुत ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत नहीं होती और बहुत सस्ता भी होता है स्टीम मेथड। पर उसके डिसएडवांटेजेस क्या क्या हैं कि स्टीम मेथड में आपको स्पेस, काम करने की स्पेस बहुत ही कम मिलती है। दूसरा, वहाँ पे इतनी सारी स्टीम होती है कि आपको देखने में भी प्रॉब्लम हो सकती है। फिर plant material can not stay in the sterile area because they become too hot. The contamination rate increases rapidly when using flask with wide lids because of limited space in the sterile area. अगर कोई ऐसे लिड मतलब कोई ऐसे आप यूटेंसिल का या फिर किसी चीज़ का यूज़ कर रहे हैं बीकर वीकर का, जिसकी जो माउथ है वो बहुत ही ज़्यादा वाइड है, यानी कि चौड़ी है, तो वहाँ पे बैक्टीरिया का अंदर जाने का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं स्टीम मेथड में। लेकिन LAMINAR AIR FLOW में स्टीम मेथड के मुकाबले एडवांटेजेस ज़्यादा होती हैं। यहाँ पे आपको जगह ज़्यादा मिलेगी, प्लांट मटेरियल का यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, और it is easier to use bigger flask and wide lids. Okay, और डिसएडवांटेजेस क्या है LAMINAR AIR FLOW की, कि ये भा-, महँगा ज़्यादा होता है laminar air flow, laminar flow hood या फिर आप कह लीजिए। फिर laminar air flow hood needs more space than a pot, हमें इसके लिए जगह भी ज़्यादा चाहिए होती है। सेफ्टी प्रिकॉशन क्या क्या ले सकते हैं laminar air flow, laminar hood के लिए, या फिर it is important to switch off UV light, UV light को हमेशा बंद कर दीजिए आप काम करना, काम शुरू करने से पहले। फिर लार्ज ऑब्जेक्ट्स को बेंच के, यानी कि जहाँ से हवा आप अंदर आने वाली है वहाँ आपके पास मत रखिए, वरना वो एयर को ब्लॉक कर देंगे और फिर जो भी जर्म्स होंगे हो सकता है वो उससे चिपक के अंदर आ जाएँ। Waste and other item should never enter the hood. Hood के अंदर कभी भी वेस्ट को और अदर आइटम्स को मत फेंकिए, हमेशा उसको इथेनॉल से क्लीन कर दीजिए। अपने हेयर, फेस और क्लोथिंग को काम करते हुए मत टच करिए। ये प्रिकॉशन हमें बहुत ज़्यादा बार लेना है। क्या पता कि हम अपने हे-, ए, जो हमारे हेयर और उसमें हाथ पे जो बैठे हुए जर्म्स हो वो हमारे LAMINAR AIR FLOW के अंदर चले जाएँ और फिर रिजल्ट में हमारे दिक्कत आ जाए। फिर एक्सेस डस्ट अगर लगी हो तो उसको साफ़ कर दीजिए LAMINAR AIR FLOW hood से, मतलब अंदर कैबिनेट को अच्छे से कपड़े से साफ़ कर दीजिए। फिर ओपन बॉटल को एक एंगल पर रखिए, उन्हें हमारे एकदम मुंह के साथ सामने मत रखा करिए। फिर यूजेस, LAMINAR AIR FLOW के क्या क्या यूजेस हैं, तो कल्चर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। कई लोग अपना एक क्लीन इन्वायरमेंट लेने के लिए ही उसका यूज़ कर लेते हैं, छोटे छोटे जो इन्वायरमेंट जैसे स्मॉल आइटम्स को साफ़ करने के लिए। फिर लेबोरेटरी में laminar flow cabinets are commonly use for specialise work. Laminar flow cabinet can be tailor made to the specific requirement of the laboratory. ये देखिए यहाँ पे एक डायग्राम है LAMINAR AIR FLOW का, यहाँ पे देखिए हम इस तरीके से काम करते हैं। Well, thank you so much.